हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप लोग अपने कभी मिक्सर जार में हल्दी डाले हैं या चम्मच की मदद से अपने कभी नरेल के छिलके को अलग किया हैं ऐसे ही कुछ टीप शेयर करूंगी तो चलि आज का टीप हम देख लेते हैं साबून के अंदर अपने कभी इस तरीके से फ्र मिक्सर जार को लेकर मिक्सर जार हम रिगूलर यूज करते हैं मसाला बगरा या कुछ भी पेस्ट बनाने के लिए ज़िगव हम रख देते हैं किचेन में कई बद छोटी छोटी कोक्रोज जो होते हैं न मिक्सर मेसिन के अंदर घुच जाते हैं फ्रेंड जिससे हमारा मिक्सर मेसिन ज्यादा दिन तक लस्टिंग नहीं करते हैं अंदर से जो वैर होते हैं खराब कर देते हैं कोक्रोज इस तरीके से कोई भी पूराना थाली के अंद कर रखिएगा हल्दी के इसमेल से कोक्रोज जो है थाली के आसपास नहीं आएगा और मिक्सर मेसिन के अंदर जाकर वह अपना घर भी नहीं बना पाएगा इससे आपका एक मिक्सर मेसिन सालों साल आप यूज़ कर सकते हैं ख्राब नहीं होगा मच्छर भगाने के लिए हम सभ कराते हैं लेकिन अब घर पर ही बीना केमिक लिए उसकर के मच्छर भगा सकते हैं मैंने दो नैप्थोलिन की गोली ले लिया है इस तरीके से पावडर बना कर ले रही हूँ फिर क्या करेंगे जो ओयल डालने के जो डिब्बे है उसके अंदर नैप्थोलिन की जो गोली हमन पावडर बना कर लिए है फ्रेंड उसको इस तरीके से डाल कर ले रही हूँ फिर इसके अंदर आप चाहे तो नारियल तेल भी डाल सकते हैं नहीं तो जो नीम का तेल होते हैं वो भी डाल सकते हैं मैं या पर नीम का तेल यूस कर रही हूँ अगर आपके घर में नीम का ते लबे लबे नहीं है तो नारियल तेल डाल कर रिफिल को बंद कीजिएगा फिर आप मेसिन के अंदर इस तरीके सो सेट कर दीजिएगा फिर आप इस मेसिन को लगाएंगे ना नाप थोले ना नीम का तेल ओयल का जो इस मेल है जिसके कारण मच्चर तुरंती बाग जाएगा आपको इस तरीके का मच्चर भगाने के लिए ओयल खरिदने के जरूरत नहीं पड़ेगा मच्चिस तो हम सभी लोग आग जलाने के लिए यूज करते ही है फ्रेंड लेकिन कई वर घूमने जाए और मच्चिस में पानी गिर जाए पानी में मच्चिस तो नहीं जलेगा मच्चिस के तिली एमर्जेंसी टाइम में फिर आप आग जला सकते हैं भीगा हुआ मच्चिस के तिली की मदल से अगर आप मचीस का जो तीली है इसमें थोड़ा सा वाइट कलर का टूट पेस्ट आप इस तरीके से लगा दीजिएगा फिर इसको रख दीजिएगा सूखने के लिए इस जो तूट पेस्ट लगा हुआ मचीस पानी में अगर भीग जाएगा तो भी आग जलेगा देखिए मैं पानी में भीगो कर अप लोगों को दिखा रहे हूँ क्यूंकि इसमें तूट पेस्ट का लेयर मौजुद है जिसके करण बारूद बाला पट भीगेगा नहीं आसान इसे आग जलेगा आगला जो टीप से फ्रिन आटा को लेकर आटा हम सभी लोग रोटी बनाते हैं कई बार आटा में बहुत सारा गुटली रह जाते हैं जिसके कारण रोटी बनाने में दिक्कत होती है तो इस तरीके कोई भी पूराना एक दिया ले लिजिएगा और आटा क आटा च्लनी की मदसे इस तरीके से छाण लीज़ेगा। अगर कोई भी गुटली है उत्तुरन्ती निकल जाएगा। और आपका आटा एकदम से फ्रेश आटा हो जाएगा। कोई भी गुटली नहीं रहेगा। तो एग चोटा सा टीफ जिरूर आप भी ट्राइकर के फ्रेंट देखिएगा उम्मीद करती हूँ एग टीफ आप लोगों को काम आएगा आगला जो टीफ से फ्रेंट गैस बननर को लेकर गैस बननर के जो छेद होते हैं बंद हो जाते हैं जिसके कारण आग नहीं निकलते हैं गैस बरबाद होते हैं इसके लिए काम कीजिएगा गुनगुना गरम पानी में नमक डालकर गैस बननर को डालकर रख दीजिएगा दस मिनिट के लिए पैया पर एक निम्बू के टुकरे भी डाल कर ले रही हूँ मैंने पानी ठंडा होने के लिए रख दिये थे पानी जब अच्छे तरीके से ठंडा हो जाएगा फ्रेन तो निम्बू जो हमने लिए थे उसकी मदद से इस तरीके से घीसेंगे इससे सारी जो गंदेगी है वाइल चिपचिपा फैन है निकल जाएगा फिर एक सेप्टी पिन ले लिजिएगा सेप्टी पिन की मदद से अगर आप इस तरीके से क्लीन करेंगे न चोटे चोटे छेद में अगर आपको कोई भी गंदेगी है फ्रेन एकदम से निकल जाएगा और गैस बननर से अगर आप आग जलाएंगे तो अच्छे तरीके से आग निकल आएगा बाहर और आपका गैस भी ज्यादा बरबाद नहीं होगा देखिए मैं आग जला कर भी आप लोगों को दिखा रहे हूँ कितना सुन्दर से आग जल रहा है आगला टीप्स चलिए हम देख लेते हैं फ्रेन साबून हम सभी लोग अपने सरीर में यूज करते हैं साबून का बहुती एक बढ़िया अनोखा टीप्स शेयर करोंगे साबून में अपने कभी इस तरीके से मचिस का तीली लगाया है क्यूँ हम साबून में मचिस का तीली लगाएंगे कोई भी साबुन आप या पर ले सकते हैं साबुन को अच्छे तरीके से आप ग्रेटर की मदर से ग्रेट करके ले लीजिएगा फिर हमारी घर में जो इस तरीके का छोटा सा डिबबा हो या आईस क्रीम का कोई भी डिबबा छोटा सा ले लीजिएगा साबुन फिर इसमें अंदर मैंने तेच पत्ते को छोटा टुकरा करके ले लिया है बारूद वाला जो माचीस होते हैं मैंने इसके अंदर डाल दिया है फिर क्या करेंगे पॉलिथीन के अंदर हमें इसको डालना पड़ेगा इस तरीके से इस तरीके से डाल कर रबरबेंट ल आने लगता है, खराब हो जाते हैं, कई लोगों को नैप्थोलीन का स्ट्रॉंग गंध पसंद नहीं है, तो ये टीप्स ट्राइकर सकते हैं, इससे आपका कपर में बहुती बरिया खुश्बू रहेगा, साबून का, तिच पत्ता का या जर्म्स बैक्टिरिया खतम हो इसको चीलने में बहुती दिकत होती है, ते लोगों को कटारी की जरूरत परती है, या मेसीन की हमारी घेर में जो चील सकते हैं, और इस तरीके से आराम से हम एक नहीं मिंटो में ही दो तिन नरीया चील पाएँगे, देखिएं इस तरीके से नरीयल के जो चिल के होते हैं, लंबाई में हमें इस तरीके से धीरे-धीरे करके छीलना पड़ेगा, उपर से लेकर नीचे तक छील लियेगा, तो आराम से छील पाएंगे, नीचे से लेकर उपर तक नहीं, उपर से लेकर नीचे तक इस तरीके से देखिए, मैंने नारियल को छील ल इस तरीके से आप बहुती आसानी से नारियल को छील पाएंगे अगर घर में जेन स्लोग नहीं है तो कोई भी दिक्कत नहीं है हम लेडिस लोग भी इस टीप की त्रूप नारियल को छील सकते मैंने तीनों साइड से सरासी की मदद से नारियल के छीलके को अलग करके ले लिया है अब नारियल को मैं इस तरीके से छीलके से अलग करके ले रहे हूँ छोटा सा टीप जैरूर आप ट्राइ करके देखिएगा इस से क्या होगा आपका जो काम है बहुत ही आसान हो जाएगा नारियल छीलने में कोई भी आपको परिशानी दिक्कत नहीं होगी लेखिये कितना बरिया तरीके से हमने नारियल को छील लिये है तो चलिए फ्रेंट अच्छे लगे ये टीप्स तो जरूर आप ट्राइ करके देखियेगा अपने दोस्तों के साथ भी ये टीप्स जरूर श्यार कीजिएगा आगला जो टीप्स से हम देख लेते हैं हमारी घर में जो इस तरीके का शूस होते हैं बच्चों का कईबर धोकर देते हैं पानी में सूपने में समय लगता है तो अगर पानी इससे अब क्लीन करेंगे तो इस तरीके से पॉलिथिन के अंदर जो carry बाला जगा है, carry करने के जगा polythene में उल्टा करके shoes को टाल दीजिएगा फिर cloth clip ले लीजिएगा दो, अब रसी में इस तरीके से उल्टा करके रखेंगे ना polythene के अंदर बहुती कम समाई में आपका जो shoes है एकदम से सूख जाएगा कोई भी shoes हो, आगला जो tip से फ्रेंड नारियल जब भी हम छेलते हैं इसके उपर चोटे चोटे गंदेगी रह जाते हैं जब भी हम नारियल को टुकड़ा करते हैं उसमें गीटते हैं और नारियल देखने में खराब लगते हैं तो इसको जरूर क्लीन करना चाहिए आप कोई भी एक चम्मच ले लिजियागा चम्मच की मदद से आप इस तरीके से घीसेंगे ना इसके उपर में जो छोटे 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 छिलके मौजूद होते हैं पार्ट गंदेगी का यह आराम से निकल जाएगा और आपका जो नारी एल है फ्रेंड एकदम से क्लीन फ्रेश हो जाएगा कोई भी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं तो यह गंदेगी उसमें नहीं गिरेगा देखिए कितना सुनदेगा